श्री गनेशाय नमहा नमशकार दोस्तों ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है चंद्रमा मन का कारक है हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है वो चंद्रमा की स्तिधी लेकर आती है और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बहुत ज इस दिन आपको धन की कोई कमी नहीं होगी आपकी आर्थिक स्तिती मजबूत रहेगी पैसा आपके लिए आएगा इस समय में फिजुल के खर्चे भी नहीं होंगे आपकी चतुराई आपकी मधूरवानी इस समय में लोगों को प्रभावित करेगी इस समय में आपको पुत् इस समय में आपके नए रिष्टे कायम होंगे, नए मित्र बनेंगे, और जो भी सोचोगे, जो भी चुनोगे, उसमें आप सही करोगे, लव रिलेशन्चिप के लिए भी ये दिन शुब साबित होगा, आपको अच्छा जीवन साथ ही इस समय में मिल सकता है, इस समय में सरकार में आपकी प्रसिदी चारो और फैल सकती है, राजनीती में इंटरेस्टेट लोगों के लिए भी ये दिन बहतरीन साबित होगा, इस समय में नोकर, चाकर और वाहन का सुख आपको मिल रहा है, इस समय में नया वाहन लेना चाहते हो, या भूमी लेना चाहते हो, तो दिन इ अध्यार्थियों के लिए भी बेहतरीन रहेगा, पंचमभाव पर दुष्टी होने से आप इस समय में पढ़ाई में कॉंसेंट्रेट कर पाओगे, अपने लिए सही फैसले ले पाओगे, टीचर्स का और परिवार का सपोर्ट भी आपको ज़रूर मिलेगा, जिन स्टूड इस समय में आपकी चुस्ति स्पूर्टी देखने वाली होगी, काम करने की गती बढ़ेगी, काम करने की क्षमता बढ़ेगी, मन भी प्रसंद रहेगा, इस समय में व्यापारियों को खास लाब होने वाला है, ये दिन आपके लिए खास रहेगा, अगर आप इस दिन कोई प पाटनर्स का भी पूरा लाब होगा, जिनकी मदद से आप अपने काम को आगे बढ़ा पाओगे, इस समय में आपको विदेश से बढ़ा लाब हो सकता है, विदेशी जमीन से धन कमाने का मौका भी इस समय में आपको मिल सकता है, इस समय में जो स्टुडेंस कॉम्पिटिट एक्जाम्स देना चाहते हैं उनके लिए भी ये दिन काफी शुब सावित होने वाला है इस दिन आप कुछ प्लान करोगे तो उसमें काम्याभी आपको जरूर मिलेगी इस दिन आपके लिए सफेद और ब्लैक कलर का इस्तेमाल करना अच्छा रहेगा और इस दिन आठ अंक आ प्रेणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मार्ग दर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तों सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐस देखा गया है कि व्यक्ति के जीवन में कई ऐसी घटनाय घटित होती है जिसकी वजह से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिल्कुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीज होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीव सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है जिसकी वज़े से हमें भारी नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरह से कंगाल हो सकते हैं हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगे पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तों काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आते है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते हैं ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारे जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तों ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगे पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चपलों को उनकी जगे पर कुछ इस तरह से रखे को वो देखने में भी अच्छी लगे अगर वो चीजे देखने में अच्छी लग रही है तो फिर उनसे निगेटिव एनरजी उत्पन होने की संभावना बिल्कुल भी नहीं रहेगी तो दोस्तो इस बात का ध्यान जरूर रखे साथ ही दोस्तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ, जो चीजे हमें लगता है आगे जाके हमारे काम में आ सकती है वो हम घर के उपर रख देते हैं लेकिन वो चीजे तो काम में नहीं आती हमारे जीवन पर वो चीजे बहुती गहरा निगेटिव एफेक्ट डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी एरिया है वो पूरी तरह से साप सुतरा रखे जी हाँ साप सुतरा रखना है और एक बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम जितना पास सकते हैं उतना नहीं पास सकेंगे क्योंकि ये चीजे हमें कही ना कही हमारे जीवन में पीछे रखेगी इस वज़े से घर के चछत को पूरी त लेज़ें दिए सफूतर रखे, क्लीन रखे. साती दोस्तों हम हमेशा देखते हैं घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है वहाँ पर सामां हमेशा रख दिया जाता है वो जगाई ऐसी है कि सामां को खीची लेती है वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही जिन लोगों को पता नहीं है उनके घर आपको सामान मिलेगा ही लेकिन जिने पता है वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगए साप सुत्री रखते हैं और एक भी चीज वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्यूंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा, कच्रा, कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की जो सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथ ही दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घड़ी, जाडू, गमला, इत्यादी तो आप इन सामानों को अपने घ इस से धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वजय से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चीड़ चीड़ा हट होती है और चोटी चोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल शिकार को फसाने के लिए बनाती है और अगर आपके घर में मकडी का जाला है तो इससे घर में नकारत्मक उर्जा का प्रभाव अधिक बनता है और वास्तु शास्त्र के अनुसार इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुत्रा रखे कम से गम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते में साफ सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरह से साफ करना चाहिए जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सदा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्त्रोथ भी खुलने लगेंगे इसी के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्त भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पाते साफ नहीं रख पाते उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथी दोस्तो कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह के घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तो कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्षमी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद